Chapter 14 mensuration brain teaser की वर्कशीट का ये फिफ्थ क्वेश्चन है। The length, breadth and height of a cuboidal box are 2 metre 10 centimetre. एक बॉक्स है, उसकी लेंथ 2 मीटर 10 सेंटीमीटर है और उसकी ब्रेड्थ है 1 मीटर और उसकी जो तीसरी चीज़ क्या है, उसकी हाइट है 80 सेंटीमीटर। तो तीन चीज़ें दे रखी है, लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट बॉक्स की। Find the area of canvas require to cover this box, और इस बॉक्स को हमने कवर करना है कपड़े से, तो उसका एरिया निकालना है। देखो इस तरह का एक, इस तरह का एक बॉक्स है, क्यूबॉइड की शेप का बॉक्स है, बना रहा हूँ मैं क्यूबॉइड। इस तरह का एक बॉक्स है, जैसे कि ईंट होती है या फिर आपको कोई बॉक्स है, उसको हमने क्या करना है, कपड़े से ढकना है इसको। यानी कि कपड़े से ढकने का मतलब क्या है, यानी कि इसके सारे जितने भी फेस हैं, छः के छः फेस हैं, उसको हमने क्या करना है, ढक देना है। ठीक है, छः के छः के फेस को हमने ढक देना है। तो हमने क्या निकालना है, इसका टोटल सरफेस एरिया। अगर हमें इसका पता लग जाए, जितना इसका टोटल सरफेस एरिया होगा उतना ही उस पर कैनवास लगेगा। ठीक है, उतना ही उस पर कपड़ा लगेगा। यानी कि इस क्यूबॉइड का हम टोटल सरफेस एरिया अगर निकाल दें तो वही क्या होगा, एरिया ऑफ कैनवास होगा। तो लेंथ हमें गिवन है 2 मीटर 10 सेंटीमीटर, ब्रेड्थ हमें गिवन है 1 मीटर और हाइट हमें गिवन है 80 सेंटीमीटर। सबसे पहले हम एक काम करते हैं कि इन सभी को मीटर में चेंज कर लेते हैं, यूनिट सेम कर लेते हैं। इसको भी मीटर में, ये तो मीटर में है ही है, 80 सेंटीमीटर है, इसको भी मीटर में, तो 80 सेंटीमीटर है, इसको तो मीटर में चेंज करना आसान है। जब सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करते हैं तो 100 से कर देते हैं डिवाइड, तो 100 से कर दिया डिवाइड, ये मीटर में चेंज होगा, 0 से 0 कट होगी, और ये एट बाई टेन है तो इसको कैसे लिख सकते हैं हम, 0.8 मीटर, ये तो होगी हाइट। अब लेंथ कैसे है, 2 मीटर 10 सेंटीमीटर है, कैसे करेंगे इसको 2 मीटर 10 सेंटीमीटर को, 2 मीटर में आप कहोगे 2 मीटर में 200 सेंटीमीटर होते हैं, यानी कि 200 centimetre plus 10 centimetre, 210 centimetre, 210 centimetre, ये सेंटीमीटर हो गया। सेंटीमीटर को जब हम मीटर में चेंज करेंगे तो 100 से कर देंगे डिवाइड, 0 से हो गई 0 हमारी कट, यानी कि 2.10 मीटर, या फिर आप ऐसे कर सकते हो 2.1 मीटर। अब ये भी मीटर में चेंज हो गया, ये भी मीटर में था और ये भी मीटर में था, लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट। अब हमने क्या निकालना है, area of canvas required to cover the box, यानी कि हमें इस, अ, क्यूबॉइड का टोटल सरफेस एरिया, इस बॉक्स का टोटल सरफेस एरिया निकालना है, वही उतना ही उस पर कपड़ा लगेगा। तो total surface area of cuboid क्या होता है, two into L B plus B H plus H L. अब सारी वैल्यू हम रख देंगे। एल क्या है, 2.1 Two point one into one plus one into zero point eight plus zero point eight into two point one zero, ठीक है। अब ये इन दोनों की मल्टीप्लाई की टू पॉइंट वन आया या ऐसे कह लो टू पॉइंट वन ज़ीरो आया, इन दोनों की मल्टीप्लाई की ज़ीरो पॉइंट एट, इन दोनों की मल्टीप्लाई की वन पॉइंट सिक्स एट ज़ीरो। अब इन तीनों को कर देंगे हम प्लस, तीनों को प्लस किया तो हमारे पास आया four point five eight, four point five eight, four point five eight की मल्टीप्लाई कर दी टू से तो हमारे पास आया nine point one six square centimetre. ये क्या आ गया, एरिया ऑफ कैनवास की इतना कपड़ा लगेगा उस बॉक्स को ढकने के लिए। तो ये हमारा फर्स्ट, इसका फिफ्थ क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कैसे करना है। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स है इसका, a metallic pipe is 0.7 centimetre thick. एक मेटालिक पाइप है, अब ये पाइप है भाई, पाइप का मतलब है ऐसा सिलेंडर जो दोनों तरफ से क्या हो, खुला हो, जिसका बेस ना हो, ठीक है, दोनों जिसका जो दोनों तरफ से खुला हो, आपने पाइप देखी होंगी, ठीक है। पाइप के अंदर हम झांक के देख सकते हैं, पाइप दोनों तरफ से खुली होती है, ठीक है। तो पाइप क्या है, एक सिलेंडर है, खोखला सिलेंडर है एक, ठीक है। Inner radius of pipe is, inner radius दे रखा है 3.5 centimetre and length is 5 decimetre. Length का मतलब उसकी जो सिलेंडर, जो पाइप है उसकी हाइट, ठीक है। लेंथ का मतलब पाइप की जो हाइट है वो क्या है, 5 decimetre. Find the total surface area, उस पाइप का हमने टोटल सरफेस एरिया निकालना है। तो पाइप का जब भी हम टोटल सरफेस एरिया निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, देखो ये मान लो पाइप क्या होती है, आपको पाइप पता है सिलेंडर की शेप की होती है पाइप, और दोनों तरफ से खुली होती है, यानी कि ना तो ये ढक्कन है ना ये ढक्कन है, दोनों तरफ से बंद नहीं है, खुला है। आपने पाइप देखी होगी। तो पाइप का एरिया या फिर होलो सिलेंडर भी कहते हैं इसको, पाइप को होलो सिलेंडर भी कह सकते हैं। तो कैसे निकालते हैं पाइप का, अगर इसका टोटल सरफेस एरिया निकालना है हमने तो हम क्या करेंगे, outer curved surface area plus inner curved surface area plus area of two rings, एक ये वाला रिंग और ये एक ये वाला रिंग, ठीक है। अब आपको ये बात समझ में नहीं आई होगी, मैं आपको अभी समझाता हूँ कि कैसे, ठीक है। तो पहले मैं लिख रहा हूँ, पाइप का अगर आपने टोटल सरफेस एरिया निकालना निकालना चाहते हो तो outer curved surface area, outer curved surface area plus inner curved surface area, inner C S A लिख रहा हूँ, C S A curved surface area plus area of two rings, area of two rings. अब ये सारा कुछ मैं समझाऊंगा कि ये सारी बातें क्या हैं, ठीक है। ये क्या निकालना है हमने, total surface area of pipe, ये इसका फार्मूला है, ये इस क्वेश्चन में लगेगा, ठीक है। अब ये मैं आपको समझाता हूँ ये है क्या चीज़। देखो ये मैंने ले लिया एक होलो सिलेंडर, ठीक है। देखो ये वैसे तो इधर से बंद है, तो आप ये मान के चलो कि ये एक होलो सिलेंडर है, ये होलो सिलेंडर है। तो अगर इसका एरिया निकालना चाहता हूँ, मान लो हमें ये इधर से भी खुला है, इधर से इधर से तो खुला है ही है, ये इधर से भी खुला है, ठीक है, पीछे से भी खुला है, जैसा यहाँ आगे से दिख रहा है ना आपको वैसा ही उधर से भी है, ठीक है, मगर ये तो बंद है ना, तो आप ये मान के चलो इधर से भी खुला है, ये इधर से भी खुला है, ये पाइप है एक, ये एक सिलेंडर है, ये क्या है, एक सिलेंडर है, सिलेंड्रिकल पाइप है। अब देखो अगर कोई हमें कहे, अगर कोई हमें कहे कि इस पाइप पर, ये ये पाइप का टुकड़ा है, इस पे आप पेंट करो, टोटल सरफेस एरिया पे इसके पेंट करो, तो आप कहाँ कहाँ पेंट करोगे? आप करोगे इस पे पेंट, ठीक है, इस पे पेंट करोगे, यानी कि ये क्या चीज़ है, curved surface area, outer curved surface area है ये पाइप का, आउटर कर्व्ड सरफेस एरिया। और कहाँ पेंट करोगे आप? आप करोगे अंदर को पेंट। ये क्या है, इनर कर्व्ड सरफेस एरिया, ठीक है, ये आउटर और ये इनर, आउटर और इनर क्या होगा, इक्वली होगा, जितना बाहर है, ठीक है, उतना ही अंदर है एरिया। दो चीज़ तो होगी। अब ये तीसरी चीज़ क्या है, outer curved surface area, inner curved surface हमने जान लिया। ये एरिया ऑफ रिंग्स क्या है, एरिया ऑफ रिंग्स है ये वाली चीज़, ये ये वाली चीज़, ये वाली चीज़, यहाँ पे भी तो पेंट करोगे, ये भी तो कुछ है, ठीक है, यहाँ पे भी तो पेंट करना पड़ेगा, इस एरिया पे भी तो पेंट करना पड़ेगा। यही है एरिया ऑफ रिंग। और एरिया ऑफ रिंग निकालते कैसे हैं मैं आपको अभी बताता हूँ। देखो एक तो रिंग ये वाला ऊपर हो गया और एक सेम इसके जैसा ही सिलेंडर के क्या होगा, पाइप के क्या होगा, नीचे होगा, ठीक है। तो कितने रिंग्स हो गए, टू रिंग्स हो गए। अब मैं रिंग्स का एरिया बताता हूँ कैसे निकालते हैं। जैसे कि हमने ये ले लिया एक, देखो ऐसे दिख रहा है ना, ये ऊपर से, ऊपर से हमें ऐसे दिख रहा है, ठीक है। ये ये जो है यहाँ पे हमें पेंट करना पड़ेगा, यहाँ पे हमें ये जो दिख रहा है हमें यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, पेंट करना पड़ेगा, ठीक है। ये तो खाली है, खोखला है तो। आप देखो एरिया ऑफ रिंग कैसे निकालते हैं। ये इसका हो गया, यहाँ पे क्या हो गया, ये एक सर्कल है, यहाँ पे ये इसका क्या हो गया, ये इसका सेंटर हो गया, और यहाँ से लेके यहाँ तक देखो पूरा यहाँ से नहीं ले रहा मैं, इस पॉइंट से नहीं ले रहा हूँ, इस पॉइंट से नहीं ले रहा हूँ मैं, मैं ले रहा हूँ इस पॉइंट से, अंदर वाले पॉइंट से, यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये होगा इनर रेडियस, यहाँ से लेकर इस पॉइंट से लेकर यहाँ तक ये होगा इनर रेडियस, और यहाँ से लेके इस पॉइंट से लेके यहाँ तक पूरा ये, ये होगा आउटर रेडियस, आउटर। यहाँ से मान लो चलो ये ओ है, ये ए है और ये बी है, बी से लेके ओ तक तो होगा इनर रेडियस, और यहाँ से लेके यहाँ तक होगा आउटर रेडियस, इस पॉइंट से लेके यहाँ तक सेंटर तक होगा आउटर रेडियस, और इस पॉइंट से लेके अंदर वाले पॉइंट से लेके यहाँ तक होगा इनर रेडियस। समझ गए होंगे आप। अब सिर्फ हमें तो सिर्फ किसका चाहिए, हमें तो ये चाहिए, हमें तो अंदर वाला तो नहीं चाहिए, हमें तो इसका एरिया चाहिए। और इसका एरिया कैसे निकलते हैं, आउटर सर्कल का एरिया माइनस इनर सर्कल का एरिया। बड़े सर्कल का एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. आप कहोगे बड़े सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर, और छोटे सर्कल का एरिया क्या होगा, इसका भी पाई आर स्क्वायर होगा। तो आउटर, आउटर मतलब आउटर जो सर्कल है, बड़े सर्कल का area minus inner inner surface inner circle का एरिया, तो pi r square minus pi r square, तो pi r square minus pi r square, ठीक है। तो कितने हैं, ये तो हो गया एक रिंग का एरिया, ठीक है, क्योंकि दो रिंग है इसलिए इसको मल्टीप्लाई कर दो दो से, एक ऊपर है और एक ऐसा ही सिलेंडर के नीचे है, तो इसको मल्टीप्लाई कर दो दो से, तो ये क्या आ गया हमारे पास, आ गया area of two rings, two से मल्टीप्लाई कर दी तो एरिया ऑफ टू रिंग्स। अब क्वेश्चन हमारा बिल्कुल ईजी हो जाएगा। हमने क्या करना है, outer cut surface area plus inner cut surface area plus area of two rings, ये करना है, फार्मूला लगाना है और हमारा क्वेश्चन हो जाएगा। अब देखो कैसे करना है। इसमें क्या है भाई, हमें दे रखी है थिकनेस। थिकनेस का मतलब ये चीज़ इसकी मोटाई, ये चीज़ कितनी है, यहाँ से लेके यहाँ तक कितनी थिकनेस है, ये थिकनेस है इसकी, ठीक है। थिकनेस है zero point seven centimetre. Inner radius दे रखा है, अभी बताया मैंने इनर क्या होता है, या इस पॉइंट से लेके सेंटर तक, वो है इनर रेडियस। और आउटर रेडियस कैसे निकलेगा, आउटर रेडियस कैसे निकलेगा, इनर रेडियस में क्या जोड़ देंगे, ये वाली थिकनेस को ऐड कर देंगे, थिकनेस जो इसकी मोटाई है उसको ऐड कर देंगे, तो आउटर रेडियस आ गया three point seven plus zero point seven यानी कि फोर पॉइंट टू। इनर रेडियस को हमने स्मॉल और आर मान लिया और आउटर रेडियस को कैपिटल आर मान लिया, ठीक है। ये चीज़ें हमने लिख ली। अब क्या है, लेंथ ऑफ पाइप, लेंथ का मतलब हाइट ऑफ पाइप, लेंथ का मतलब हाइट ऑफ पाइप फाइव डेसीमीटर में दे रखी थी, डेसीमीटर को हम सेंटीमीटर में बदल लेंगे क्योंकि ये सारी चीज़ सेंटीमीटर में है। एक डेसीमीटर में दस है, दस सेंटीमीटर होते हैं, तो हंड्रेड से कर, सॉरी टेन से कर दो इसको मल्टीप्लाई, तो ये क्या हो गया, सेंटीमीटर में चेंज हो गया, फिफ्टी सेंटीमीटर, ठीक है। अब हमने क्या क्या पता लगा लिया, इनर रेडियस, आउटर रेडियस और हाइट ऑफ पाइप या लेंथ ऑफ पाइप, तीनों चीज़ें हमें पता लग गई। अब हमने सिर्फ क्या करना है, सिंपल है, फॉर्मूले में रखना है total surface area, total surface area of pipe, total surface area of pipe या होलो सिलेंडर भी कह सकते हैं। Inner cut surface area plus outer cut surface area plus area of two rings. Inner surface area क्या होता है, two pi r h, outer cut surface area भी होता है two pi r h. Inner में इनर रेडियस रखेंगे, आउटर में आउटर रेडियस रखेंगे और एच दोनों का क्या होता है, इक्वल होता है। तो और प्लस एरिया ऑफ रिंग्स अभी मैंने बताया था formula two into pi r square minus pi r square, ये आउटर है, ये इनर रेडियस है। अब रख दो सारी वैल्यू रख दो, टू पाई, पाई की जगह ट्वेंटी टू बाई सेवन और आर कितना था, इनर रेडियस था हमारे पास थ्री पॉइंट फाइव और एच था फिफ्टी। ऐसे इसमें रख दो टू पाई और पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन और आर था फोर पॉइंट टू और एच था हमारे पास फिफ्टी। अब ऐसे ही इसमें रख दो two pi four point two अब देखो इसमें से हमने क्या ले लिया, पाई को ले लिया कॉमन, पाई इसमें भी है इसमें भी है, पाई ले लिया हमने कॉमन। आप सीधा भी कर सकते हैं, जैसे मर्जी करो इसको, ठीक है, कैलकुलेशन करनी है बस आप। तो पाई हमने ले लिया कॉमन, अंदर रह गया फोर पॉइंट टू का square minus three point five का स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि आर कितना था, कैपिटल आर कितना था फोर पॉइंट टू और स्मॉल are कितना था थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है, इसका स्क्वायर है और इसका स्क्वायर कर दिया, पाई हमने कॉमन ले लिया। अब क्या करेंगे भाई, ट्वेंटी टू बाई सेवन और ये आ गया भाई, अब इसमें से ले लेते हैं हम कॉमन, इन दोनों में से कॉमन ले लो, twenty two by two into twenty two by seven और two into twenty two by seven, ये दोनों में, और फिफ्टी फिफ्टी इसमें भी है इसमें भी है, दोनों में से कॉमन, ये तीनों चीज़ें हमने ले ली कॉमन, ये तीन चीज़ें कॉमन आ गई तो यहाँ पे रह गया थ्री पॉइंट फाइव और यहाँ पे रह गया फोर पॉइंट टू, ठीक है। अभी इन दोनों में से कॉमन लिया, इसमें से कॉमन अभी हमने नहीं लिया। अब क्या आ गया भाई, three point five plus four point two होता है सेवन पॉइंट सेवन, ये चीज़ हमने कर ली और ये चीज़ हमारा बच रहा है अभी, इसको भी अभी करते हैं सॉल्व। तो पाई कितना है ट्वेंटी टू बाई सेवन और A square minus B square क्या होता है, A plus B into A minus B, ऐसे भी कर सकते हैं और सीधा आप ऐसे भी कर सकते हो, four point two multiply four point two और three point five multiply three point five, फिर उस जो मल्टीप्लाई है उसमें से माइनस करेंगे, फिर जो आंसर आएगा उसको लिख देंगे, ठीक है। तो हमने फार्मूले से कर लिया इसको, ऐसे भी कर सकते हैं, A square minus B square A plus B into A minus B, आपने किया होगा एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज़ में ये फार्मूला, ठीक है, A square minus B square का। अब 4.2 प्लस 3.5 होता है 7.7 और 4.2 में से 3.5 माइनस करेंगे आएगा zero point zero point seven, ठीक है। अब अब फिर से देखो कुछ कॉमन आ रहा है तो कॉमन ले सकते हैं, two into twenty twenty two by seven इसमें भी है इसमें भी है और सेवन पॉइंट सेवन इसमें भी है इसमें भी है, तो ये चीज़ और ये चीज़, ये और ये क्या ले ली हमने, कॉमन ले ली, और इधर रह गया हमारे पास फिफ्टी ब्रैकेट के अंदर और इधर रह गया ज़ीरो पॉइंट सेवन। अब फिफ्टी और ज़ीरो पॉइंट सेवन कितना होता है, fifty point fifty point seven हो जाएगा। अब इसकी आप कर लेंगे हम कटिंग, सेवन वन जा सेवन, सेवन वन जा seven, two twenty two one point one और फिफ्टी पॉइंट सेवन की जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा two four five three point eight eight square centimetre, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन क्या हो गया भाई, कंप्लीट हो गया। देखो यहाँ से हमने अलग ऐसे किया है ना कैलकुलेशन, आप जैसे मर्जी कैलकुलेशन जैसी आपको आती है कैलकुलेशन करनी, ठीक है, शॉर्ट मेथड से आती है शॉर्ट मेथड से कर लो, जैसे मर्जी करो वो आपकी इच्छा है। सीधा भी इसको सॉल्व कर सकते हैं, पहले इसको सॉल्व कर लो फिर इसको सॉल्व कर लो, फिर इसको सॉल्व कर लो, फिर जो तीन आंसर आएंगे तीनों को प्लस कर दो, वो भी आंसर आ जाएगा, ठीक है, वो भी सही आएगा। आपने जैसा आपको आती है करनी कैलकुलेशन वैसे आप कर सकती हो, ठीक है। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन कंप्लीट। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और, और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।